तो जिन स्टूडेंट ने nios में फरवरी में on demand exam दिए हैं और जिन स्टूडेंट्स ने मार्च में on demand exam दिए हैं, चाहे आपने एक फरवरी को exam दिया था, चाहे आपने 28 फरवरी को exam दिया था, चाहे आपने एक मार्च को exam दिया था, चाहे आपने 31 मार्च को exam दिया था, आप लोग का रिजल्ट nios कब तक डिक्लेयर करेगा इस वीडियो में जान लो। और रिजल्ट की एक्सपेक्टेड डेट जानने से पहले ना इनका रिकॉर्ड देख लो कि पिछले जो इन्होंने on demand exam चलाए हैं, जैसे कि अभी जनवरी का रिज़ल्ट आ चुका है, उससे पहले सितंबर में चलाया था, उससे पहले अगस्त में चलाया था, उससे पहले जुलाई में चलाया था। तो इनका इतना रिकॉर्ड जान लो ताकि आपको पता चल जाएगा कि जो फरवरी में on demand exam दिए हैं, जो मार्च में on demand exam दिए हैं, उनका रिज़ल्ट कब तक आएगा। ठीक है, तो देखो अभी लेटेस्ट जो अभी आया है ना रिज़ल्ट, वो जनवरी का आया है। और जनवरी का रिज़ल्ट कब आया था, तो जनवरी का रिज़ल्ट आया है तेरह तेरह अप्रैल के रात को, तेरह अप्रैल के मिडनाइट को आया है। ठीक है, और इनका रिज़ल्ट आया है लगभग, देखो ऑफिशियली इन्होंने यही कह रखा है कि पैंतालीस दिन के अंदर अंदर हम रिज़ल्ट को डिक्लेयर कर देंगे। लेकिन देखो दो सालों से वीडियो बना रहा हूँ, मैंने कभी भी, मैं जब से बना रहा हूँ तब से बता रहा हूँ, उससे पहले इन्होंने किया हो, जब से मैं वीडियो बना रहा हूँ मैंने यही देखा है कि इन्होंने डेढ़ महीने के अंदर अंदर कभी भी डिक्लेयर नहीं किया रिजल्ट को। ठीक है, यानी कि पैंतालीस दिन में इन्होंने कभी भी नहीं किया है, पचास दिन पचपन दिन इतना इनको लग जाता है। और मैक्सिमम टाइम मैंने इनको देखा है कि दो महीने ले लेते हैं रिजल्ट को डिक्लेयर करने में। ठीक है, अब देखो अभी पिछला हाल मैं आपको बता देता हूँ कि जो जनवरी में on demand exam दिए थे ना, उनका रिजल्ट आया था तेरह अप्रैल के मिडनाइट को, और इनका रिजल्ट आया था लगभग तिहत्तर चौहत्तर दिन के बाद। ठीक है, तो दो महीना अगर आपको मैं बोल रहा हूँ ना, तो आपको ये समझ के चलना है कि आपको उसमें एक दो हफ्ता और ऐड कर ही देना है। ठीक है, एक दो हफ्ता और आपको ऐड करके ही चलना है। तो जनवरी का इनका रिजल्ट आया था, यानी कि जनवरी में जिन स्टूडेंट्स ने on demand exam दिया था, इनका रिजल्ट जो आया था ना, इनका रिजल्ट आया था चौहत्तर या तिहत्तर दिन के अंदर अंदर इनका डिक्लेयर हो गया था रिजल्ट। अब इससे पहले जो on demand exam हुए थे ना, जो सितंबर में हुए थे, उनका रिजल्ट आया था दो महीने में चार या पाँच दिन कम था, तब इनका डिक्लेयर हो गया था रिजल्ट, जिन्होंने सितंबर में on demand exam दिए थे। ठीक है, जो अगस्त में दिए थे ना, उनका रिजल्ट आया था पैंसठ दिन, पैंसठ या छियासठ दिन के अंदर अंदर रिजल्ट इनका डिक्लेयर हो गया था। ठीक है, उससे पहले वाला देखोगे ना जून वाला, तो जून वाला भी कुछ ऐसा हुआ था जैसे जनवरी में हुआ है, जनवरी वालों के साथ जैसे हुआ है। तो जून का भी जो रिजल्ट है ना, वो भी उनका रिजल्ट जो आया था डिले आया था, काफ़ी डिले आया था, लगभग पचहत्तर छिहत्तर दिन बाद उनका रिजल्ट आया था exam देने के बाद। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है, देखो ऑफिशियली इन्होंने क्या बोल रखा है, डेढ़ महीने के अंदर अंदर रिजल्ट को इवेलुएट करेंगे और रिजल्ट डिक्लेयर कर देंगे। ठीक है, लेकिन मैक्सिमम nios में टाइम लग जाता है दो महीने का, दो महीने के अंदर अंदर यही आप लोग को रिजल्ट डिक्लेयर करके दे देते हैं। अब हाल ही का डाटा देखोगे ना तो आपको यही दिखेगा कि दो महीने में भी एक दो हफ्ता इन्होंने ऐड कर रखा है, डिले किया है, यानी कि रिजल्ट को डिक्लेयर करने में। जैसे कि जनवरी का देख लो, जनवरी में दो महीना से भी ऊपर लगा है, दो महीना तेरह दिन लगा है रिजल्ट डिक्लेयर करने में।
तो इस चीज़ को आप समझ के अपना एक्सपेक्टेशन यहाँ पे रख सकते हो कि आप लोग का जिन्होंने फरवरी में on demand exam दिए है वो, जिन्होंने मार्च में on demand exam दिए है वो, उनका रिजल्ट कब तक आएगा, ठीक है। दो महीना मान के चलो। देखो जिन्होंने फरवरी में exam दिया था, फरवरी पूरा एंड तक चला था, अट्ठाईस फरवरी तक चला था, मार्च अप्रैल, अप्रैल के बिल्कुल एंड में, अप्रैल के बिल्कुल एंड में आप लोग के रिजल्ट आने की पूरी संभावना है। अप्रैल के एंड में नहीं आता है तो इस केस में आपको ये मान के चलना है कि मई के फर्स्ट वीक में कंफर्म है कि आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। और जिन स्टूडेंट्स ने मार्च में on demand exam दिए है ना, जिन्होंने मार्च में on demand exam दिए, चाहे आपने एक मार्च को दिया है, चाहे आपने इकतीस मार्च को दिया है, यहाँ से दो महीने काउंट कर लो, यहाँ से दो महीने काउंट कर लो तो मार्च छोड़ो, ये मार्च के बाद मई, जून, जून के लास्ट में आप लोग के रिजल्ट आने की संभावना है, ठीक है। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि अभी जो मैंने आपको प्रीवियस इनका रिकॉर्ड दिखाया है उसको भी ध्यान में रखना है। ये दो महीने से ज़्यादा भी डिले टाइम ले रहे हैं, जैसे कि एक दो हफ्ता इन्होंने ऐड करके ही रिजल्ट डिक्लेयर किया है, यानी कि डिले ही डिक्लेयर किया है। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखना है कि दो महीना जो आपको मैं बोल रहा हूँ ना, ये एक मतलब डाटा है जो मतलब ये हमेशा कर देते हैं, ठीक है। कई बार इनका डाटा ये रॉन्ग भी हो जाता है और ये एक हफ्ता दो हफ्ता ज़्यादा ले लेते हैं, दो महीना से ज़्यादा ले लेते हैं ये, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना है। और देखो exam आपने दिया है, अच्छी बात है, देखो इस चीज़ को पूछना बहुत अच्छी बात है और मैंने आपको देखो अथॉरिटी से बात करके भी बोला है। हालांकि देखो अभी टाइम नहीं हुआ है, अगर मैं अभी पूछूंगा अभी ना तो उल्टा मुझसे पूछेंगे कि अभी टाइम कहाँ हुआ है, ठीक है। टाइम आप लोग का रिजल्ट का कब होगा, दो महीने के बाद, ठीक है। दो महीने के बाद आपका रिजल्ट का टाइम हो जाएगा। उसके बाद मैं अथॉरिटी से बात करूँगा, उनकी कॉल रिकॉर्डिंग आप लोग को आप लोग के लिए लेके आऊँगा, ताकि आप लोग उससे देखो कि रिजल्ट कब तक आने वाला है, ठीक है। अब देखो ओडी exam को लेकर ना काफ़ी स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो comment करते हैं कि पता नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। भाई nios है, मैं आप लोग के लिए अथॉरिटी से बात कर रहा हूँ। अथॉरिटी से बात करके, अथॉरिटी से बात करने में भी ना आधा आधा डेढ़ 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 घंटा वेट करना पड़ता है भाई, तब जाके अथॉरिटी से बात होती है। तो मैं उसके लिए आप, आप लोग के लिए बात कर रहा हूँ, उसके बाद वीडियो डाला, डाल रहा हूँ। अगर आपको देखो वीडियो अच्छी नहीं लग रही है तो आप डिसलाइक करके चले जाओ, ज़रूरी थोड़ी ना है कि comment में आप उल्टा सीधा चीज़ बोलोगे। भाई मैं कुछ गलत थोड़ी ना कर रहा हूँ, हेल्प ही तो कर रहा हूँ आप लोग की, ठीक है। बाकी देखो जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जब भी आप लोग का रिजल्ट डिक्लेयर होगा मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम है nios के रिगार्डिंग, आप लोग मुझे मैसेज करो, ठीक है। मैसेज करो और इंस्टाग्राम पे अगर आप चाहो तो मुझे प्रॉब्लम शेयर कर सकते हो पर्सनली, ठीक है। ऐसा कोई भी comment नहीं है, ऐसा कोई भी मतलब इंस्टाग्राम पे मैसेज नहीं है जिसका मैंने रिप्लाई ना दिया हो, ठीक है। पहला यूट्यूबर हूँ जो मैं सबके साथ कनेक्ट रहता हूँ हमेशा। तो आप लोग comment कर लेना जो भी आपकी प्रॉब्लम है, या मैसेज कर देना, ठीक है। रिजल्ट आप लोग का जब भी डिक्लेयर होगा, रिजल्ट के रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन आप लोग के लिए nios प्रोवाइड करेगी या कहीं भी किसी भी सोर्स से आपको मुझे मिलता है तो मैं आपको इन्फॉर्म करूँगा वीडियो के थ्रू। इसके लिए आप लोग बिल्कुल बेफिक्र रहना, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।